हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों आज के इस टॉपिक के अंदर हम सीखने वाले हैं MS Access 2013 में TABLE STRUCTURE कैसे चेंज करें। सो दोस्तों बेसिकली इस टॉपिक के अंदर हम कवर करेंगे डेटा टाइप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए हम चलते हैं MS Access पे। MS Access पे आके मैंने जैसे एम्प्लॉय सैलरी शीट मैंने दो आ, टेबल बना रखी है, तो किसी एक टेबल पे क्लिक कर लेते हैं। ये हमारी आ, ठीक है, ये हमारी टेबल खुल चुकी है। अब क्या जो employee name, date of joining, month, basic salary, क्या इसका स्ट्रक्चर चेंज कर सकता हूँ मैं? क्या इसको नंबर्स में कन्वर्ट कर सकता हूँ? जहाँ पे ये करेंसी में ले रखा था मैंने, क्या इसका चेंज कर सकता हूँ? तो क्या करना है, यहाँ से राइट क्लिक करना है, डिजाइन पे जाना है, ठीक है, और यहाँ से जो करेंसी है उसको मैं नंबर में कर देता हूँ, ठीक है, नंबर्स, पीएफ भी मैं नंबर में कर देता हूँ, नंबर्स एंड नंबर्स, ठीक है, तीनों नंबर्स। और यहाँ से राइट क्लिक करके सेव कर लेते हैं और यहाँ से काट देते हैं, फिर डबल क्लिक करके इसको खोल लेते हैं। तो ये डेटा अभी नंबर्स में हो गया। अब जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। अब देखिए, for example you may have entered text and numeric field और numeric that is a large than the, ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए यहाँ से मैंने एक से पाँच तक के डेटा लिए और एंटर कर दिया, तो यहाँ पे डेटा आ गया। पर क्या आपको पता है, चलो मैं एक चीज़ और बताता हूँ, छोड़ो, जैसे एक नाम दे देते हैं संजय, संजय ऊपर से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, चलो मैं छोड़ दो इसको, छोड़ ही देते हैं, यस, ठीक है। तो क्या करना था, यहाँ पे थी, ठीक है, तो मैं दिखा रहा था एक दो तीन चार पाँच, यहाँ तक डेटा डालता हूँ। अब मैं एक दो तीन चार पाँच के बाद यदि छः डालता हूँ यहाँ पे, तो ये डेटा नहीं लेता, छः तक का डेटा नहीं ले रहा। तो क्या इस चीज़ को भी मैं चेंज कर सकता हूँ? क्या मैं ये डेटा को चेंज कर सकता हूँ? तो आपको क्या करना है, टेबल डिजाइनिंग व्यू, यहाँ पे आने के बाद यहाँ से टोटल सैलरी पे गए, नंबर्स, यहाँ नंबर है तो यहाँ नंबर पे क्लिक कर लो या यहाँ पे क्लिक कर लो, तो यहाँ पे है ना फील्ड साइज आ रही है, फील्ड साइज है ना, ठीक है, कहीं से भी क्लिक करके यहाँ पे फील्ड साइज आ रही है इंटीजर। अब इस इंटीजर को है ना हमें चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे byte, integer, long integer, single, double, replication, ID और डेसिमल। अब इनका मतलब थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ होता क्या है।
आ, आपको मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा मैं इसके बारे में बता देता हूँ फील्ड साइज के बारे में, ठीक है। तो field, field size MS Access 2013, sorry Microsoft की साइट से हम खोल लेते हैं, थोड़ा सा मिल जाए तो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, मिल गया। बाइट, बाइट मतलब इंटेजर, इंटेजर मतलब नंबर्स होता है। Four integers that range from 0 to 255 storage, यानी इसमें 255 तक डेटा आप डाल सकते हो, उसके बाद डालने की कोशिश करोगे तो नहीं डल पाएगा। फिर आता है इंटेजर, इंटेजर रेंज कितने में होती है, 5 डिजिट में होती है, ठीक है, माइनस इतने से लेकर प्लस इतने तक डाल सकते हो आप, ठीक है, वो भी इतना ही डाल सकते हो यहाँ तक। इसके बाद मान लो 68 डालोगे तो नहीं डल पाएगा। इसके बाद इंटेजर, लॉन्ग इंटेजर होता है ना, वो इतना होता है, 2 4 6 8 10 डिजिट तक होता है, ठीक है, और यहाँ तक वैल्यू तक होता है, ठीक है, प्लस और माइनस से, ठीक है। सिंगल, सिंगल ये होता है 3.4 इंटू दिस और दिस तक, ठीक है, और डबल आपका बहुत ज़्यादा हैवी, बहुत ज़्यादा लंबा होता है, and up to 15 significant digit तक होता है यहाँ पे, ठीक है। और replication for storage requirement is 16 bytes के अंदर, ये बाइट्स में काउंट होते हैं, ठीक है। और डेसिमल, डेसिमल के अंदर आप डेसिमल लेते हो तो ये पॉइंट में वैल्यू आपकी यहाँ तक 12 बाइट्स तक आ सकती है, ठीक है। तो अभी क्या करना था, तो मैंने क्या, क्या दिखाया था, यहाँ पे इंटेजर ले रखा था, हम क्या कर लेते हैं डबल में ले लेते हैं और इसको क्या करते हैं यहाँ से सेव कर देते हैं, सेव, और फिर से डबल क्लिक करते हैं सैलरी शीट पे, और यहाँ पे अभी मैं 1 2 3 4 5 तक डाल रहा था ना, ना तो क्या करते हैं इसको आ, देख लेते हैं जहाँ तक ले सकता है ये लो, ठीक है। अब नीचे आता देखो सेव हो गया ना, जहाँ तक डेटा आपको सेव करना था इसने सेव कर दिया ऑटोमेटिक, जितना आपको चाहिए था उतना इसने पूरा सेव कर लिया है, ठीक है। तो ये मैं आपको बता रहा था। तो नॉर्मली हमारी सैलरी यहाँ पे थी कितनी, 11,800 थी, ठीक है, ठीक है, ये हो गया। तो ये हमारा टॉपिक था कि इसके अंदर हमने ये सीखा कि इंटेजर्स से आप कैसे चेंज, इंटेजर में और इनमें डबल में, लॉन्ग में कितना कैसे चेंज कर सकते हो, कितना तक डिजिट वैल्यू आती है। और दूसरा हमने ये सीखा कि आप design view, sorry, design view कैसे कर सकते हो, यानी डेटा टाइप को कैसे चेंज कर सकते हो, है ना। किसी भी डेटा टाइप को चेंज करना है आपको, यहाँ से मान लो किसी को ऑटो नंबर से टेक्स्ट करना है, शॉर्ट से टेक्स्ट करना है, डेट टाइम से, जो आपकी मर्जी है जैसे कर सकते हो। और यहाँ पे जो नंबर आ रहा था, यहाँ पे ये करेंसी आ रही है, तो आप इसको नंबर में भी कर सकते हो, जैसी आपकी मर्जी है। ये देखो जैसे आपको चाहिए वैसे आप ले सकते हो इसको, ठीक है। साइंटिफिक, स्टैंडर्ड, परसेंटेज, फिक्स्ड, है ना, यूरो करेंसी, जैसी आपकी मर्जी है। स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लेना चाहो स्टैंडर्ड में ले सकते हो, जैसी आपकी मर्जी है, ठीक है। सो ये था आज का हमारा टॉपिक। सो टॉपिक कैसा लगा? अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब।